सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि अगर आप jharkhand ekalyan scholarship 2022 का फॉर्म फिलअप किए थे और अगर आपका status final approved by double A officer show कर रहा है, final approve by double A officer बता रहा है, तो आपको क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा। जैसा कि दोस्तों मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं और मेरे वीडियोस पर बहुत सारे कमेंट आ रहा था कि मेरा final approve by double A officer हो गया है और मेरा अभी तक पेमेंट नहीं आया, तो उसके लिए क्या करना होगा। तो दोस्तों finally jharkhand ekalyan scholarship ने एक नोटिस जारी किया है और उस नोटिस में नोटिस जारी करके बता दिया है कि जिन स्टूडेंटों का final approve by double A officer हो गया है उन स्टूडेंटों का पेमेंट कब आएगा, कब नहीं आएगा और कौन-कौन स्टूडेंटों का पेमेंट आने वाला है और कौन-कौन स्टूडेंटों का पेमेंट नहीं आएगा, पूरी जानकारी उस नोटिस में बता दिया है। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टूडेंटों का पैसा आने वाला है जिनका final approve by double A officer हो गया है। तो उस नोटिस को इसी वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि क्या नोटिस जारी करके बताया है। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नया हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल कर लें, ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो नोटिस जारी किया गया है वो यही नोटिस रहा। सबसे फर्स्ट में यहाँ पर आवश्यक सूचना, पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति 2022-23 अंतर्गत जिन छात्र छात्राओं का आवेदन फाइनल अप्रूव हो चुका है उनको छात्रवृत्ति की राशि आधार से लिंक खाता संख्या में 15 दिनों के अंदर हस्तांतरित हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि जिन स्टूडेंटों का final approve by double A officer show कर रहा है तो उन स्टूडेंटों का अगर आपके खाता से आधार कार्ड लिंक है तो डायरेक्टली आपको आधार कार्ड नंबर से ही आपके खाता में 15 दिनों के अंदर में पेमेंट को भेज दिया जाएगा। और अगर आपका final approve by double A officer show कर रहा है तो। और दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे मेरे वीडियो में कमेंट आ रहे थे कि अभी मेरा डीएनओ अप्रूव्ड हुआ है या फिर किसी किसी का डीएलसी अप्रूव हुआ है या फिर किन्हीं स्टूडेंटों का कॉलेज अप्रूव हुआ है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि मैं जो अभी आपको इस वीडियो में बात कर रहा हूं ये केवल final approve by double A officer Jin student का हो गया है उन्हीं स्टूडेंटों का 15 दिन के अंदर में पेमेंट आने वाला है। बाकी जिनका अभी final approve by double A officer show नहीं कर रहा है उसके अलावा डीएनओ या फिर डीएलसी या फिर उनका कॉलेज अप्रूव शो कर रहा है तो उनको अभी थोड़ा सा वेट करना होगा। जब तक उनका फाइनल अप्रूव नहीं होता है तब तक उनका पेमेंट नहीं आएगा। और दोस्तों जिन स्टूडेंटों का final approve by double A officer show कर रहा है तो उनको खाते में 15 दिन के अंदर में पैसा कैसे आएगा? जिन छात्र छात्राओं का बैंक खाता संख्या आधार से link, Aadhaar is not in NPCI database नहीं है, उनका छात्रवृत्ति की राशि का भुगतान नहीं हो सकेगा। निर्देश है कि आपके संबंधित बैंक में जाकर अपने खाता संख्या को एनपीसीआई डाटाबेस पर मैप्ड करवाना सुनिश्चित करें। दोस्तों, आप लोगों को मैं पहले ही बताया था कि जो स्टूडेंट स्कॉलरशिप का फॉर्म भर रहे हैं उससे पहले आपको चेक कर लेना है आपके खाता से कि आपके खाता से आधार एनपीसीआई मैप्ड है या नहीं, डाटाबेस है या नहीं। अगर आपका डाटाबेस नहीं है तो आपको डायरेक्टली अपने बैंक के नियरेस्ट ब्रांच में विजिट करना है और वहां पर विजिट करके dbt link करने का, आधार कार्ड लिंक करने का एक फॉर्म होता है, उस फॉर्म को लें और इसके बाद उस फॉर्म को अच्छे तरीके से भर करके और अपने ब्रांच में ही जमा कर दे। इसके बाद 24 से 48 घंटा के भीतर आपका जो dbt link है उसको सक्सेसफुली कर दिया जाता है। और अगर आपको चेक करना है कि मेरे अकाउंट से dbt link है या नहीं, किस तरीके से चेक कर सकते हैं, उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना करके अपने चैनल पर अपलोड कर रखा हूँ। आप चाहें तो उस वीडियो का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, आप उस वीडियो को देखिए और देख करके आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आजकल हर एक आदमी को dbt link करवाना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों जितनी भी सरकारी योजना होती है, गवर्नमेंट स्कीम होती है, वो सारी स्कीमों का पैसा आपके डायरेक्टली dbt link अकाउंट में ही आपका पैसा को भेजा जाता है। तो आपको ये dbt link करवाना बहुत ही ज़रूरी है।
तो दोस्तों यही रहा jharkhand ekalyan scholarship का फाइनल नोटिस। अगर आपका जिन स्टूडेंटों का final approve by double officer हो गया है तो उनको ज़्यादा वेट नहीं करना है। फाइनली 15 दिनों के अंदर में उनका पेमेंट आने वाला है। अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम है तो हमें इस वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। और इसे इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for watching this video. तो अभी के लिए बाय बाय।